अटेंडेंस कौन लेगा?
Teachmint.
पेपर कौन चेक करेगा?
Teachmint.
तो हम क्या करेंगे?
आप बस बच्चों का सिलेक्शन कराइए सर, बाकी सब Teachmint कर लेगा।
हम्म।
चाहे जैसी भी जरूरत हो, Teachmint पे टीचिंग आसान है। आज ही डाउनलोड करें Teachmint, इंडिया का नंबर वन टीचिंग ऐप।
तो दोस्तों इस वक्त की सबसे बड़ी खबर निकल कर bihar board matric और इंटर compartmental परीक्षा 2021 को लेकर। जी हाँ फ्रेंड, आपका bihar board द्वारा matric और इंटर का compartmental परीक्षा कब लिया जाएगा और आपका परीक्षा फॉर्म कब से भरा जाएगा, इसको लेकर अभी अभी आज ही दोस्तों एक बहुत बड़ी अपडेट आई है bihar board की तरफ से इंटर और matric compartmental परीक्षा को लेकर। तो आपको इस वीडियो में हम बताने वाले हैं कि आपका इंटर compartmental और matric compartmental का परीक्षा कब से लिया जाएगा और परीक्षा फॉर्म कब से भरा जाएगा। तो ये वीडियो को अंत तक जरूर से देखिएगा अगर आप भी यहाँ पर compartmental का परीक्षा देना चाहते हैं तो। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। उससे पहले आपसे एक छोटा सा रिक्वेस्ट है कि अगर आप इस चैनल पर पहली बार नया हैं और इस तरह का वीडियो सबसे पहले देखना चाहते हैं तो इस चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब करके उसके बगल में एक घंटे होगा उसको दबाकर ऑल पे सेलेक्ट जरूर से कर लीजिएगा। तो दोस्तों देखिए ये एक आज की ही दोस्तों अपडेट आया हुआ है और ये हिंदुस्तान न्यूज़पेपर में दोस्तों आया हुआ है। तो यहाँ पर देख सकते हैं हेडिंग में ही दिया गया है आपका लाखों छात्रों को compartmental परीक्षा का है इंतजार। जी हाँ फ्रेंड, आपको यहाँ पर लाखों छात्र है जो कि compartmental परीक्षा देंगे, उनके लिए यहाँ पर इंतजार है। तो कब से होगा आपका पूरा डिटेल में हम देखिए बताते हैं। तो देखिए यहाँ पर आपको बताया जा रहा है bihar board के matric और इंटर compartmental परीक्षा पर भी कोरोना का असर अब दिखने लगा है। परीक्षा के लिए छः लाख चौवन हज़ार आठ सौ अस्सी छात्रों को शामिल होना है। यानी कि देखिए दोस्तों यहाँ पर कुल यहाँ पर छः लाख चौवन हज़ार आठ सौ अस्सी छात्रों को के compartmental की परीक्षा में शामिल होना है, लेकिन उनको अभी इसका इंतजार करना होगा। जब तक कोरोना का असर कम नहीं होगा तब तक परीक्षा संभव नहीं है। देखिए एक बहुत बड़ी अपडेट है कि आपको यहाँ पर और इंतजार अभी करना होगा, जब तक कि आपका कोरोना का असर कम नहीं होगा तब तक आपका जो कि compartmental का परीक्षा है वो संभव नहीं है। bihar board की माने तो matric में तीन लाख साठ हज़ार छः सौ पचपन छात्र फेल हुए थे, वहीं इंटर में तीनों संकाय मिलाकर दो लाख चौरानवे हज़ार दो सौ पच्चीस परीक्षार्थी compartmental परीक्षा में शामिल होंगे। ज्ञात हो कि bihar board द्वारा मई में ही compartmental की परीक्षा है जो कि आयोजित करवाना था, यानी कि आपका मई में ही परीक्षा आपका लिया जाना था, लेकिन इसके लिए bihar board के द्वारा अप्रैल में ही फॉर्म भराया जाता। लेकिन क्या हुआ कि कोरोना संक्रमण के कारण अचानक से स्कूल बंद हो गए, इससे compartmental का परीक्षा फॉर्म है जो कि नहीं भरा जा सका। वहीं कोरोना संक्रमण के कारण स्क्रूटनी को भी बीच में ही रोकना पड़ा। बोर्ड की माने तो कोविड नाइन्टीन संक्रमण कम होने के बाद भी अब परीक्षा नहीं ली जाएगी। ज्ञात हो कि matric में 16 लाख और इंटर में 12 लाख परीक्षार्थी शामिल हुए थे। इंटर का रिजल्ट 26 मार्च को और matric का रिजल्ट 5 अप्रैल को जारी किया गया था। चलिए अब बात कर लेते हैं। यहाँ पर देखिए बताया जा रहा है कि आपका यहाँ पर कोरोना संक्रमण जब का असर है जो कि कम जब तक नहीं होगा तब तक आपका परीक्षा संभव नहीं है। तो आप लोग जो भी छात्र यहाँ पर इंतजार कर रहे हैं compartmental परीक्षा का, तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। जो भी अपडेट आएगा आपका डेट या आपका परीक्षा का डेट, फॉर्म भरने का डेट compartmental का, आपको इस चैनल के माध्यम से सबसे पहले अपडेट हम करेंगे, तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। देखिए आगे और भी आपको बताया गया है कि compartmental में पास होने के बाद नामांकन का मौका, यानी कि आप लोग यहाँ पर इंटर में नामांकन, matric के छात्र इंटर में नामांकन लेना चाहते हैं और आप लोग compartmental परीक्षा देना चाहते हैं तो compartmental में पास होना होगा, तभी आपको है जो कि आगे आपको यहाँ पर नामांकन लिया जाएगा। तो देखिए बोर्ड की माने तो यहाँ पर compartmental परीक्षा पास करने के बाद ही matric परीक्षार्थी इंटर में नामांकन ले पाएंगे। matric compartmental पास करने के बाद ही इंटर नामांकन के लिए ऑनलाइन आवेदन कर पाएंगे। ज्ञात हो कि कोरोना संक्रमण के कारण अभी सारे शिक्षण संस्थान है जो कि बंद कर दिया गया, स्कूल कॉलेज सभी यहाँ पर बंद है और संक्रमण कम होने के बाद बोर्ड द्वारा तिथि तय की जाएगी। तो देखिए यहाँ पर तिथि तय की जाएगी, आपका जो भी यहाँ पर संक्रमण कम होगा, यानी कि आपका यहाँ पर कोरोना का जो भी यहाँ पर अभी संक्रमण चल रहा है तो यहाँ पर बहुत ज़्यादा, इसलिए आपका यहाँ पर कम होगा, तो तिथि है जो कि जारी कर दी जाएगी आपका कि कब से इंटर में नामांकन होगा और साथ ही साथ आपका compartmental परीक्षा कब से लिया जाएगा, इसके लिए परीक्षा फॉर्म कब से भरा जाएगा, तो सारा कुछ आपको इसी चैनल के माध्यम से आगे भी मिलेगा। जैसे ही अपडेट कोई आता है आपका, तो यहाँ पर आप लोग चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा इस तरह का वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।